नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारी आज की इस खास वीडियो में। दोस्तों, बहुत से ऐसे गांव और देश हैं जिनके बारे में हमें मालूम भी नहीं होता, तो आज ऐसे ही एक गांव के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, इंडोनेशिया कई द्वीपों से मिलकर बना देश है और उन्हीं में से एक द्वीपों की श्रृंखला है फ्लोरेस आइलैंड, जो नूसा तिंगारा द्वीप समूह में आता है। साल 2012 27 अगस्त को यूनेस्को द्वारा उस गांव को इसकी परंपरा के अनुसार टॉप अवार्ड से बैंकॉक में सम्मानित किया गया था। इस गांव की सबसे मुख्य विशेषता है इनके अनोखे घर, जिन्हें दोस्तों ये लोग Mbaru Niang कहते हैं। ये घर दिखने में शंकु आकार होते हैं, जैसे एक बड़ी सी टोपी जिसे बच्चे अपने जन्मदिन पर लगाते हैं। इन घरों की छत सीधा जमीन को छूती है और छत से नीचे जमीन तक पूरी तरह से lontar छप्पर से ढके हुए हैं। ऐसा प्रतीत होता है कि एक समय में इस क्षेत्र में इस प्रकार के घर काफी आम थे, लेकिन आज ये केवल यही गांव है जो ठेठ मंगराई पारंपरिक घर को बनाए रखता है, जिसके बिना दोस्तों ये अनोखे घर पूरी तरह से बेकार हो जाते हैं। तो दोस्तों, हम बात कर रहे हैं Wae Rebo गांव की। इन घरों को पांच भागों में बांटा गया है, जिसमें हर एक भाग अपनी खास चीज के लिए, जैसे कि पहला भाग जिसे ये लोग लुतुर या टेंट कहते हैं, यहाँ परिवार रहता है। दूसरे भाग को ये लोग लोबो कहते हैं, जहाँ खाना और दूसरे सामान रखे जाते हैं। तीसरे भाग को लेंटर कहा जाता है और ये हिस्सा अगली फसल के बीजों को रखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। चौथा भाग को लैम्पाराय कहा जाता है, जिसे सूखे से बचने के लिए खाद्य पदार्थ रखने के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है। और आखिरी में पांचवा और घर का सबसे ऊपरी भाग आता है, जिसे हेकांग कोडे कहा जाता है। ये लोग इस भाग को सबसे पवित्र मानते हैं और यहाँ अपने पूर्वजों को प्रसाद भी चढ़ाते हैं। दोस्तों, इस Wae Rebo गांव में केवल सात घर हैं। इसके अलावा एक घर और है जहां गांव के सभी लोग अपने त्योहार, समारोह और अनुष्ठान के लिए इकट्ठा होते हैं। कैथोलिक धर्म को मानने वाले लोग यहाँ रहते हैं, लेकिन कुछ परिवार पुरानी मान्यताओं को भी अपनाते हैं। इस घर में ऐतिहासिक ढोल रखे गए हैं जो सैकड़ों साल पुराने हैं। इस गांव के लोग पीने का पानी झरनों और पहाड़ों से उत्पन्न होने वाले पानी के रूप में करते हैं। इस Wae Rebo गांव में कुल मिलाकर चवालीस लोग रहते हैं, जिनकी मुख्य रूप से आय कृषि है। दोस्तों, इस गांव की महिलाएं इन कामों में पूरी तरह से सहयोग करती हैं। आज भी Wae Rebo गांव के लोग अपना जीवन पूर्वजों के सिद्धांत पर जीने में यकीन रखते हैं। यहाँ आपको कोई भी मशीन, मोबाइल, इंटरनेट, सड़क और गाड़ी नहीं देखने को मिलेगी। आज भी ये लोग सैकड़ों साल पहले के तरीकों को अपनाते हुए प्रकृति के सहारे जीते हैं। गांव के लोग मक्का और कसावा खाना पसंद करते हैं, लेकिन गांव के आसपास वो कॉफ़ी, वेनिला और दालचीनी के पौधे लगाते हैं, जिन्हें वो लगभग पंद्रह किलोमीटर दूर स्थित बाजार में बेचते हैं। हालांकि दोस्तों, हाल ही में Wae Rebo अंतर्राष्ट्रीय इको टूरिज्म उत्साही लोगों के लिए एक पर्यटन स्थल के रूप में लोकप्रियता में बढ़ गया और इससे गाँव के आर्थिक कल्याण में वृद्धि हुई। Werebo के लोग उन आगंतुकों का गर्मजोशी से स्वागत करते हैं जो उनके गाँव को देखना चाहते हैं और उनके सरल पारंपरिक जीवन का अनुभव करना चाहते हैं। कुछ सालों में जब बाहरी लोगों ने इस गाँव के बारे में जाना तो वो यहाँ टूरिस्ट बनकर आए और कुछ दिन रहने के बाद उनका कहना था कि इससे पहले कभी भी ऐसा उन्होंने अनुभव महसूस नहीं किया। शांति और प्रकृति सुंदरता के एहसास इससे बेहतर कहीं और हो ही नहीं सकते। अगर दोस्तों आप कभी इंडोनेशिया के सफ़र पर निकलें तो इस Werebo Village का विजिट करना ना भूलिएगा। आपको ऐसी जगह, ऐसी परंपरा, ऐसे घर और ऐसे लोग पहले कभी देखने को नहीं मिले होंगे। दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि इस गाँव में मुख्य रूप से केवल सात घर हैं। Werebo गाँव के सबसे नज़दीक DengeVillage जाता है, जहाँ पैदल चलकर ही चार से पाँच घंटे में पहुँचा जा सकता है। Werebo पूरी तरह से मनोरम पहाड़ों और तोड़ों के घने जंगलों से घिरा हुआ है। इस अविश्वसनीय गाँव में उष्णकटिबंधीय जंगल और वनस्पति भरपूर मात्रा में मिलती है। इस गाँव में मोबाइल के नेटवर्क भी नहीं आते और बिजली केवल शाम को छः बजे से रात के नौ बजे तक आती है। इस गाँव का निर्माण Empu Maro ने 900 साल पहले अपनी पत्नी के साथ किया था और आज यहाँ दोस्तों उनकी 18वीं पीढ़ी के लोग रहते हैं। अब दोस्तों अगर आप एशिया महाद्वीप के खूबसूरत देश इंडोनेशिया की सैर करना चाहते हैं तो इन जगह पर घूमें। यकीन मानिए यहाँ इतिहास, प्रकृति और अध्यात्म सबसे करीब होगा। नंबर एक पर है प्रम्बनन मंदिर। दोस्तों इंडोनेशिया के योग्याकार्टा में एक हिंदू मंदिर प्रम्बनन स्थित है। दोस्तों ये मंदिर काफ़ी प्रसिद्ध है। इसका निर्माण नौवीं सदी के दौरान त्रिमूर्ति यानी कि ब्रह्मा जी के लिए किया गया था। इस मंदिर में सृष्टिकर्ता ब्रह्मा, संरक्षण विष्णु और विनाशक शिव जी की प्रतिमा स्थापित है। ये यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थलों में से एक है। ये मंदिर दक्षिण पूर्व एशिया में सबसे बड़ा हिंदू मंदिर होने के साथ ही प्राचीन वास्तुकला को दर्शाता है। अब नंबर दो पर है बैतुर रहमान मस्जिद। इंडोनेशिया की फेमस मस्जिदों में बैतुर रहमान ग्रांड मस्जिद का नाम शामिल है। दोस्तों ये यहाँ के खूबसूरत शहर बांदा अके के बीच में है। बैतुर रहमान ग्रैंड मस्जिद बांदा अके के लोगों के बीच समृद्धि, धर्म और संस्कृति का एक महत्वपूर्ण प्रतीक है। ये मस्जिद साल 2004 में अके में आई सुनामी की वजह से प्रभावित हुई थी, लेकिन लोगों के बीच इसकी महत्वता कम नहीं हुई। इस मस्जिद के डिजाइन स्थानीय परंपरा और मुगल भारतीय वास्तुकला को दर्शाती है। नंबर तीन, उलवातु मंदिर। ऐतिहासिक स्थलों की सैर करने वालों के लिए पुरा में उलवातु मंदिर की यात्रा भी अच्छी होगी। ये शानदार मंदिर भारतीय महासागर से 70 मीटर ऊपर की एक बड़ी बीहड़ चूना पत्थर चट्टान के ऊपर पर स्थित है।
बाली में बुकिट प्रायद्वीप में स्थित इस मंदिर का निर्माण ग्यारहवीं शताब्दी के करीब हुआ था। दोस्तों, यहाँ पर सूर्योदय और सूर्यास्त के समय का दृश्य बड़ा ही सुहाना होता है। अब नंबर चार पर है माउंट ब्रोमो। इंडोनेशिया के नेचुरल टूरिस्ट अट्रैक्शन की बात करें तो सबसे पहले नाम पूर्वी जावा में स्थित माउंट ब्रोमो का आता है। ये इंडोनेशिया के कई ज्वालामुखी पर्वतों में सबसे ज़्यादा लोकप्रिय है। यहाँ पर संगमरमर से उठते धुएँ के बीच पहाड़ों की खूबसूरती देखते ही बनती है। माउंट ब्रोमो में सूर्योदय का दृश्य बहुत ही सुहाना लगता है। इंडोनेशिया के इस ज्वालामुखी को देखने के लिए दुनिया भर से पर्यटक आते हैं। नंबर पाँच पर है टोबा लेक। दोस्तों, यहाँ की नेचुरल ब्यूटीनेस में टोबा लेक का नाम ना आए, ऐसा शायद हो। इस झील की लंबाई करीब 100 किलोमीटर और चौड़ाई 30 किलोमीटर है। इसकी गहराई की बात करें तो ये करीब 500 मीटर गहरी है। इसे दानो टोबा भी कहते हैं। करीब सत्तर हज़ार साल पुरानी मानी जाने वाली इस झील में उठने वाला धुआँ किसी ज्वालामुखी के विस्फोट जैसा ही लगता है। यहाँ पर बड़ी संख्या में पर्यटक आते हैं। दोस्तों, अब नंबर छः पर है कोमोडो ड्रैगन। इंडोनेशिया के फ्लोरस में स्थित कोमोडो नेशनल पार्क भी घूमने की जगह में से एक है। ये भी यूनेस्को की विश्व विरासत स्थलों में शामिल है। कोमोडो ड्रैगन एक तरह से विशालकाय छिपकली जैसा होता है, जिसकी लंबाई करीब करीब 10 फुट की होती है। इतना ही नहीं, इसका वज़न भी 150 किलो से ज़्यादा है। दोस्तों, कोमोडो ड्रैगन की जीभ सांप जैसी होती है, इसके दांत और नाखून पैने होते हैं। अब दोस्तों, नंबर सात पर है चावलों के पार्क। बाली महाद्वीप इंडोनेशिया की खूबसूरत जगह में से एक है। इंडोनेशिया का मुख्य भोजन होने के साथ ही चावल यहाँ की खूबसूरती बढ़ाने में भी खास भूमिका निभाता है। पहाड़ियों और ढलानों की ढलानों पर व्यवस्थित लहरदार चावलों की खेती पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित करती है। बाली द्वीप पर नारियल के पेड़ के अलावा नाइट लाइफ भी पर्यटकों को दोस्तों बहुत ही भाती है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको कुछ नया जानने को मिला तो इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल पर बने रहने के लिए इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।